चुनावी शंखनाद में आज हम पहुंचे हैं काराकाट। काराकाट लोकसभा क्षेत्र में आज हम बात करेंगे आखिर इस क्षेत्र में क्यों इतनी चर्चा है। दरअसल उपेंद्र कुशवाहा एनडीए के उम्मीदवार हैं और यहां पर निर्दलीय प्रत्याशी ने मुकाबले को दिलचस्प बना दिया है। दरअसल काराकाट लोकसभा सीट बिहार के उन चुनिंदा सीटों में से है जहां पर मुकाबला 2024 के रण में दिलचस्प होते हुए दिख रहा है। कई जगह मुकाबला दिखा है महागठबंधन वर्सेस एनडीए गठबंधन के बीच, लेकिन पूर्णिया के बाद सबसे ज़्यादा काराकाट में भोजपुरी फिल्मों के पावर स्टार के मैदान में उतरने के बाद दिखाई पड़ा। दरअसल भोजपुरी फिल्मों के अभिनेता और गायक पवन सिंह के मैदान में उतरने के बाद कल जिस तरीके से उन्होंने नामांकन किया, उसके बाद जो भीड़ दिखी और आज उपेंद्र कुशवाहा अपना नामांकन पर्चा दाखिल करने के लिए सासाराम पहुंचे। इस बीच लोगों का मिजाज देखना दिलचस्प होगा और यही वजह है कि आज हम काराकाट जा रहे हैं और काराकाट में लोगों का रुझान, मिजाज, वोटरों की बातें समझेंगे। हमारे साथ हमारे सहयोगी रहेंगे, हमारी टीम के सदस्य होंगे और तमाम जो लोग होंगे वो हम बातचीत करेंगे, समझेंगे कि काराकाट लोकसभा सीट इतनी अहमियत क्यों रखता है। पवन सिंह के चुनाव के मैदान में उतरने के साथ सबसे दिलचस्प नज़ारा अब एक जून को होने वाले वोटिंग पर है और इस वोटिंग के बीच तो काराकाट लोकसभा सीट का जो राजनीतिक समीकरण के साथ साथ जातीय गोलबंदी है उसकी भी हम चर्चा करेंगे। दरअसल काराकाट सीट पे छह विधानसभा है और काराकाट सीट से तकरीबन अब तक महागठबंधन के जो उम्मीदवार 2020 के चुनाव के मैदान में उतरे थे उन्होंने बड़ी जीत हासिल की थी। ये कहे कि काराकाट लोकसभा सीट पर छह विधानसभा में महागठबंधन का दबदबा है। दरअसल काराकाट लोकसभा सीट पर तकरीबन तीन लाख के आसपास यादव हैं, ढाई लाख के आसपास कुशवाहा समाज के लोग हैं और यही वजह है कि इस लोकसभा सीट पर जो उम्मीदवारी होती है वो यादव और कुशवाहा समाज के लोगों का होता है, दावेदारी भी होता है। लेकिन इस बीच तकरीबन दो लाख के आसपास जो राजपूत समाज के लोग हैं उनको ध्यान में रखते हुए पवन सिंह मैदान में उतर चुके हैं। अब उपेंद्र कुशवाहा के लिए बड़ी चुनौती होगी अगर एनडीए के वोटर बढ़ जाते हैं तो, क्योंकि तीन लाख के आसपास यादव और डेढ़ लाख के आसपास जो मुस्लिम मतदाता हैं उनका रुझान अब तक महागठबंधन के पक्ष में दिखा है। वैश्य भी तकरीबन इतने ही है, दो लाख के आसपास, और वैश्य जाति के जो वोटर होंगे वो काफी निर्णायक हैं। तो कुशवाहा और वैश्य ब्राह्मण तकरीबन सत्तर पचास से सत्तर हज़ार के बीच में है, भूमिहार पचास हज़ार के आसपास उनकी संख्या है। तो ये जो अगड़ी जाति के वोटर हैं वो निर्णायक होंगे। लेकिन इस अगड़ी जाति के वोटरों में सबसे ज़्यादा जो वोट है, जो बड़ा परसेंटेज है राजपूत समाज का, अगर उस समाज से उम्मीदवार मैदान में है तो अगर बिहार के काराकाट लोकसभा सीट पर अंतिम चरण का जो मतदान होने वाला है, उस मतदान में अगर अगड़ी जाति का वोट बंटता है तो नुकसान दोनों ही गठबंधन को हो सकता है। यही वजह है कि काराकाट की सीट प्रतिष्ठा की सीट बनी हुई है दोनों गठबंधन के लिए। अगर दोनों गठबंधन को पछाड़कर अगर निर्दलीय के पक्ष में जो माहौल आज के वक्त दिख रहा है, उस माहौल में आज के बाद जो कल पवन सिंह ताकत दिखा रहे थे, भीड़ सड़कों पर दिखा रहे थे, वो भीड़ बुलाई हुई थी क्योंकि उनमें ऐसे लोग थे जो बाहर से आए हुए थे। फिल्म अभिनेता हैं भोजपुरी फिल्मों के, उनमें कई जगहों के जो वोटर है वो पहुंचे होंगे, कई जगहों के जो नौजवान थे वो पहुंचे हुए थे। इसलिए उस भीड़ को देखकर पवन सिंह या उनके समर्थक उत्साहित जरूर हो सकते हैं, लेकिन काराकाट की जो वोटर होंगे वो तय करेंगे कि आखिरकार 4 जून को जो नतीजे निकलकर सामने आएंगे वो किसके पक्ष में होंगे। क्योंकि लड़ाई अगर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के उम्मीदवार के बीच और इंडिया गठबंधन के बीच होगी तो तीसरे उम्मीदवार का भविष्य दांव पर होगा। फिलहाल उपेंद्र कुशवाहा आज नॉमिनेशन पर्चा दाखिल कर रहे हैं और उनके नामांकन के बीच तमाम राजनीतिक दल के जो नेता हैं वो पहुंचेंगे। 4 जून को जब नतीजे निकल के सामने आएंगे तब होगा कि काराकाट के लोगों ने किस पर भरोसा जताया है। फिलहाल आज पूरे दिन काराकाट में हम रहेंगे और काराकाट की एक-एक तस्वीरें, लोगों का रुझान और मिजाज हम आपको बताएंगे।
26 वर्षों में 17,000 से अधिक डॉक्टर बना चुका बिहार एवं झारखंड के छात्रों एवं अभिभावकों के बीच सर्वाधिक विश्वसनीय एवं लोकप्रिय संस्थान गोल, नेशंस लीडिंग इंस्टीट्यूट। हमारा विश्वास गोल के साथ।